बर्डामपूर सेमरी खेर हनिया रोड के गंजडी समय माता मंदिर पुल निर्माड की मांग कई वर्षों से छेत्री लोग कर रहे थे बारिश के मौसम में करीब चार महा के लिए इस डीप पर शाशन प्रशाशन को नाव लगाना पड़ता था छेत्र के लोगों को करीब दो दशक से इस पुल निर्माड के लिए संघर्ष करना पड़ा वर्थमान समय में भाजपा सरकार में छेत्री लोगों की समस्याओं को देखते हुए तुलसी पूर विधायक कैलाशनाथ शुक्ल ने राजजी योजना सामान्या अंतरगत 165.98 लाक की लागत से पुल निर्माड की सुख्रिती दे दी है तुलसी पूर विधायक कैलाशनाथ शुक्ल ने 13 अक्टूवर 2021 को भूमी पोजन कर सलनाश किया था पूर्व निर्माड कारे ठेके दार दुवारा देर से शुरुवात किया जिसका खामयाजा बाड के पानी से छेत्रे ग्रामिड भुगत रहे हैं यदि जल्द पुल बन कर तयार नहीं हुआ तो हम छेत्रे लोग आंदोलन को वाद्य होंगे जिसकी जिम्मेदारी साशन प्रशाशन की होगी परदीप मार्गुत्ता ये महराजन तरह ही है जो अपना सेमरी से गंजडी मार्ग होए वो समय माता मंदिर के पास जो पुल बन रहा हो एक वरतों से धीमी कारव होने के कारण दस फिट लगबग पानी जमा हो गया है कि कम से कम लाखो आदमी को आने जाने में तकलीप हो रहा है कितना फिट पानी जमा है दस फिट कौन सा मार्ग है ये अपना सेमरी समय माता मंदिर के पास है अबनाने के नाम पर एक अपना ही टाइम पास करना है और हमारे गराम वार्षियों को आने जाने में इतना तकलीफ वह अभी कोई अवरत घरावत्ती अगर हो जाए तो उसे बलाम पुले जाने में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रहा है